नमस्कार मित्रों, ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों, आपके परिवार में जहर घोल रहा है यह एक इंसान, जरा संभल कर रहिए और चौकन्ना रहिए, इसे पहचानिए, नहीं तो कुछ महीनों के अंदर तो आपके पूरे घर को बिगाड़ कर रख देगा। वीडियो बड़ी ही खास है और आपको ऐसे ही लोगों की पहचान कराने वाली है जो भेड़ की खाल में भेड़िए हैं, जो आपके साथ है, अपने हैं, लेकिन वास्तविकता में पराए हैं, जो आपके ही परिवार में जहर घोलने का काम करते हैं। आखिर उन्हें पहचाना किस तरह से जाए, ये बहुत बड़ा आश्चर्य का विषय है। तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक अगर आप देख लेंगे तो आपको बहुत सी बातें स्पष्ट हो जाएगी, बहुत सी बात आपकी समझ आ जाएगी। सबसे पहले जो भी सच्चे शिव भक्त हैं वो इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ओम नमः शिवाय लिखें, आपके सारे बिगड़े काम बनेंगे। तो बिना देर करे आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले नंबर पर वे लोग आते हैं दोस्तों जो आपकी छोटी-छोटी गलतियों पर हर बार आपके घर आकर आपको सुनाने लग जाते हैं। उनका मेन उद्देश्य होता है आपके परिवार वालों को आपकी गलती बताना जो कि आपने छुपा रखी थी। जैसे उन्हें पता चली वो आ गए आपके परिवार में जहर घोलने से। कई लोग होंगे आपके आस पड़ोस में जो मौका ढूंढते होंगे आपको जलील करवाने का, मौका ढूंढते होंगे आपके परिवार वालों के आंखों में आपकी इज्जत को कम कराने का। और ऐसे लोग हमारे पड़ोसी हो सकते हैं, ऐसे लोग हमारे रिश्तेदार हो सकते हैं। जब भी हमारा कोई कांड या जब भी कोई हमारी बुराई या जब भी हमारी कोई गलती उन्हें पता चल जाती है जो हमारे घर वालों को हमने नहीं बताई, वे तुरंत दौड़कर हमारे घर पहुंच जाते हैं। हम हो या ना हो कोई उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता, बस उन्हें फ़र्क पड़ता है हमारी गलतियाँ गिलाने से। और वो हमारे माता-पिता को, हमारे परिवार वालों को हमारे बारे में बहुत ज़्यादा बताते हैं, वो भी मिर्च मसाला लगाकर। ऐसे लोगों को अपने घर में घुसने ही ना दे, वरना ये आपके पूरे परिवार में जहर घोल कर रख देंगे। हम आज ही आपसे कह रहे हैं, जरा सावधान रहिए और अपने कर्मों को जरा ध्यान में रखकर कर्म करिए। अब दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो बात-बात पर तानाकसी करते हैं, हमने ये नहीं किया, हमने जीवन में ऐसा ऐसा कर दिया, तो कब तक ऐसा ही बैठा रहेगा। अब ये लोग हमारे परिवार के सदस्य भी हो सकते हैं। कई बार क्या होता है, बहुत सारे लोग जॉइंट फैमिली में रहते हैं जिनके बहुत सारे सदस्य परिवार में होते हैं, अंकल आंटी, मामा मामी, चाचा चाची, नाना नानी, दादा दादी, बहुत सारे घर में ही एक साथ रहते हैं। अब जब इतने सदस्य एक साथ रहेंगे तो रिश्तों में खटास आनी तो सामान्य बात है। इसीलिए दोस्तों ज़रा संभलें और गलती की गुंजाइश ज़रा सी भी ना रखें, क्योंकि ये दुनिया जो है, ये जो लोग हैं, इनकी अपेक्षाओं का कभी अंत होता ही नहीं है। ये हर वक्त इसी फिराक में रहते हैं कि हम कोई गलती कर दे, चाहे हम सौ अच्छे काम कर दे, लेकिन जहाँ हमसे एक गलती हुई ये उसका फ़ायदा उठाकर उस पर हमें बार बार गिराने लगते हैं, हमारे परिवार को तोड़ने के प्रयासों में लग जाते हैं और हमें इनकी साजिशों को कामयाब किसी भी हालत में नहीं होने देना है। आप बस इतना ध्यान रखें, ऐसे लोगों के लिए अपने घर के दरवाजे बंद कर दे जो आ आकर बार बार चुगलियाँ करते हैं, बुराइयाँ करते हैं। और हमें ख़ास तौर पर उन लोगों से दूर रहना है जो आपके साथ रहकर किसी और की सफलता से जलते हैं। देखिए, कई बार हमारे दोस्त किसी और के बारे में ये बातें करते हैं कि ये सफल कैसे हो गया, यार इसे सफल नहीं होना चाहिए था, जबकि उस व्यक्ति ने बहुत मेहनत की है अपने लक्ष्य तक पहुँचने के लिए, फिर भी उसके बारे में ऐसी बातें करना। अब ज़रा सोचिए, जो इंसान आपके साथ रहकर किसी और की सफलता से जल सकता है, वो किसी और के साथ रहकर क्या आपकी सफलता से नहीं जलता होगा? ये वही तो लोग हैं जो आपके परिवार में जहर घोलते हैं, इन्हें पहचानिए। मित्रता मित्रता बहुत हो गई, लेकिन अब हमें स्मार्ट बनना होगा, अब हमें चीज़ों को समझना होगा, कौन अपना है कौन पराया है, इसका भेद हमें जानना होगा, वरना ये दुनिया हमें कहीं का नहीं छोड़ेगी। हर कदम पर हमारा इम्तिहान लिया जाता है और हर कदम पर हमें परीक्षा भी देनी पड़ती है, जबकि हम एकदम सही है। यही वास्तविकता है, यही जीवन है। अगर आपके वैवाहिक जीवन में कोई भी तकलीफ़ हो, आपके वैवाहिक जीवन में कोई भी दिक्कत हो, तो आप अपने घर की चार दीवारी में ही उसका समाधान ढूंढ लीजिएगा। अगर कोई तीसरे ने वहाँ दखल अंदाजी करी तो वो बात संभालने के बजाय वो बात को और भी ज़्यादा बिगाड़ कर रख देगा। कई लोग बस मौके ढूंढते हैं कि मौका मिल जाए तो हम इनके रिश्ते तार तार कर दें, और ऐसा मौका आपको किसी को नहीं देना है। इतना आप ध्यान रखें, क्योंकि अगर आपने ये गलती कर दी तो उस रिश्तों में और भी ज़्यादा दूरियाँ बढ़ने लगेगी और बात और भी ज़्यादा गंभीर हो जाएगी। आपको भी एक बात का ध्यान ज़रूर रखना है कि अगर आप शादीशुदा है तो अपने वैवाहिक जीवन में कोई भी बात छुपाए नहीं, क्योंकि कई बार लोग आपस में बातों को छुपाते हैं और वही बातें परिवार में जहर घोलती हैं। मान लीजिए आपकी कोई गलत आदत है, आप उसे अपने पार्टनर को नहीं बताते हैं, लेकिन इनडायरेक्टली किसी और से अगर उन्हें पता चलता है तो वो चीज़ें घरों को बिगाड़ती है, वो हमारे परिवार में जहर घोलती है, वो चीज़ें हमारे रिश्तों में जहर घोलने का काम करती है। तो वहाँ पर थोड़ा आपको संभलना है, वहाँ पर आपको ज़रा सा बचना है, वरना ये आदतें आपके रिश्तों को तार तार कर देगी। आगे बहुत गंभीर बात आपको बताना चाहते हैं, ज़रा कान लगाकर सुनिएगा। देखिए दोस्तों, इस दुनिया में अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई आपका अपना है तो ये उम्मीद आप छोड़ दीजिए, क्योंकि कोई अपना नहीं है। कोई अगर हमारी तारीफ़ भी कर रहा है तो उसके पीछे उसका कोई स्वार्थ है। अगर कोई हमारा साथ भी दे रहा है तो ज़रूर उसके मन में कुछ न कुछ चल रहा है। इस दुनिया में कोई है तो वो है आपके माता पिता, केवल वो ही आपके अपने हैं। बाकी हर कोई आपके परिवार में जहर घोलना चाहता है, क्योंकि खुशियाँ किसी को बर्दाश्त ही नहीं होती। हम हमारे घर में कुछ अच्छा काम करने जा रहे होते हैं, अच्छी चीज़ ला रहे होते हैं, तो ही हमें अपने रिश्तेदारों से छुपाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं हमारे रिश्तेदार इस बात को सुनकर हमसे जलने लगेंगे। ये सामान्य हर घर की कहानी है। तो आप इन चीज़ों को ज़रा समझिए कि कौन अपना है, कौन पराया है, क्योंकि लोग तो केवल और केवल सम्मान करना नहीं जानते हैं। उन्हें चाहिए वो किसी भी तरह से आपके रिश्तों को बिगाड़ने पर लगे रहें, किसी भी तरह से वो आपकी कमियों को ढूंढते रहें। आप सौ अच्छे काम कर लेंगे, उन्हें वो दिखाई नहीं देंगे। जहाँ आपके द्वारा एक गलती हुई वो आपके घर पहुँच जाएंगे आपकी ही गलतियों का ठीकरा पीटने के लिए। अब दोस्तों, हमारे घर में कुछ ऐसे लोग भी होते हैं, जब हमें तरक्की मिलती है, जब हमें सफलता मिलती है और हम मिठाई लेकर जब उन्हें मिठाई देने जाते हैं तो वो हमसे क्या कहते हैं कि तूने कोई बड़ा काम नहीं किया है, ये तो हमारा बेटा या हमारी बेटी भी कर सकते थे। और ऐसा कहकर वो हमारे परिवार वालों को ये आभास दिला देते हैं, हमारे परिवार वालों के मन में ये संदेह बिठा देते हैं कि हमने कोई बड़ा काम नहीं किया है। तो ये बातें फिर हमारे घर की खुशियों को कम कर देती हैं। तो आपको इन बातों की जो कि व्यर्थ है टेंशन नहीं लेनी है। आपको सिर्फ इतना सोचना है कि अगर ये काम उनके पुत्र या पुत्री भी कर सकते थे तो अभी तक उन्होंने करके क्यों नहीं दिखाया। सीधी और स्पष्ट बात है, आप ये बात उनके साथ भी कर सकते हैं तो उनका मुंह अपने आप ही बंद हो जाएगा। बहुत सारे लोग होते हैं जो आपके घर आकर आपको हर वक्त ताना मारते रहते हैं। अगर आपकी गलती उन्हें पकड़ में आ जाती है, चाहे वो बाहर वाला हो या आपके घर वाला कोई भी सदस्य हो, वो हर वक्त आपको ताने मारने का काम करते हैं। चाहे आप अच्छे से अच्छा काम कर ले या उसमें भी कमी निकाल कर आपको ताना मार ही देते हैं। तो ऐसे लोगों से ज़रा बचिए। ये वही लोग हैं जो आपके परिवार में जहर घोलने का काम करते हैं। इनसे आपकी खुशियाँ नहीं देखी जाती। हर वक्त ये साजिशें रचते हैं कि किस तरह से आपकी खुशियों को बर्बाद किया जाए, आपके घर को बर्बाद किया जाए। तो आप क्या करना है आपको आपको केवल और केवल प्रभु की भक्ति में संलग्न रहना है। देखिए, जो महादेव की भक्ति में संलग्न रहता है, जो हनुमान जी की भक्ति में संलग्न रहता है, उसके ऊपर किसी का कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ता। कोई किसी के खिलाफ साजिशें भी रचता है और अगर वो हनुमान जी का भक्त है तो वो उसका बाल भी बांका नहीं कर पाता है। यकीन मानिए यही है, अगर आप भगवान से जुड़े रहेंगे, अगर आप भगवान के चरणों में रहेंगे तो आपको किसी और के चरणों में गिरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कोई आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। बस ज़रूरत है इंसान को ये समझने की कि वो व्यर्थ ही दुनियादारी में घूम रहा है, व्यर्थ ही सबकी चिंता कर रहा है। उसे चाहिए कि वो केवल और केवल प्रभु भगवान परमात्मा से जुड़ जाए। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो बड़ी ही खास थी। हम आशा करते हैं आपको भी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक आप ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में आप ओम नमः शिवाय लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।